एक आर्टिस का मर्डर हो जाता है इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन में डिरेक्ट्ट्व की एक्स गर्ट्वेंड भी इन्वार्वड है तो सब चीज़े कॉंप्लिकेटेड हो जाती है अलग-अलग सिक्रेट्स यह बाहर निकलने लग जाते हैं आज के हमारी मुवी जेट य मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जाता हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट दोनों कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत सबोर्ट मिलते हैं बीना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें आर्टिस को रिप्रेजेंट कर रहा है त्रीना नहीं जाती कि अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट करें पर वह मानने नहीं वाला यह दोनों एक दुसरे के साथ टाइम स्प्रेंट करना चाते हैं पर दोनों कुछ ना कुछ काम से बीजी है इसी पार्टे में हमारा और एक मैन क्यार और मैट यह दोनों अच्छे फ्रेंड्स है सब म्हास्स कोछ मेंड करते हैं बैदो है तुम बहुत भी तुम भी प्यूटीफूल लग रहे हैं इन्टरप्ट करकर फिर से मैट ट्रीना के साथ डांस करने लगता है डेविड एक डिरिक्टिव है उसे अपने ओफिस से कॉल आता है उसे अज़र नहीं जाना पड़ेगा पार्टी से जाते वक्त मैट ने उसे नोटिस किया और पूछा क्या हुआ मुझसे क्या कुछ गलती हो गए पर पहुचता है तो बहुती ब्रूटली मर्डर किया गया है एक हैचेट से उसे मारा गया था आर्टिस को लटका दिया गया है और उसके फेस वर मास्क भी था डेविड को बताया जाता है कि मैट कोई डेड़ बॉड़ी मिली थी वह एक मूवी देखने के लिए गई हुई इसे वह बारी किसे देख रहा था तो उसे एक एरिंग मिली यह एरिंग उसने पहले कभी देखी है सब एविडेंस लिए जा रहे थे तो अपनी फ्रेंड को कहता है कि इसे एज एविडेंस तुम मत रखना इसे अपने पास से तुम रखो अब यहाँ से जाते हो डेविड स जगा पर आया हुआ है उसे जो स्मॉल वाक्सेस मिले थे स्मॉल वाक्सेस के उपर जो साइन मना था इस साइन के बारे में वह वहाँ पूछता है एक आदमी इस साइन के बारे में जानता है उस पर जेड यह नाम लिखा हुआ है डेविड उस चैनीज आदमी से पूछता है क्या तुमने इसे इंग्रेव किया था वो कहता है कि नहीं इसे बनवाया गया था पर इसे उसने सेल किया था वो कहता है कि एक बहुत ही बड़ा अमीर आदमी था उसने एक ब्यूटिफुल हुमन के लिए बाई किया था अब नेकसेन में डेविड और मैट को हम एक साथ चर्च में देख सकते हैं जैसे कि हमें पता है एक अच्छे फ्रेंड्स है मैट डेविड से कहता है यह जो केस है यह तुम्हारे करियर के लिए बहुत बड़ा केस है जो तुम हमेशा से चाहते थे यह दोनों एक दूसरे से ट्रिना को लेकर भी मज़ाग करते रहते हैं इसके बाद नेकसिन में पुलिस स्टेशन में सब कुछ डिस्केशन हो रही है यह सब हम देख सकते हैं यहाँ पुलिस को पता चला है कि आर्टिस को मनी प्रॉलम थे यह उसके घर के से एक कैमेरा रोल भी मिला था इस फोटो में डेविड देखता है गवर्नर एक लड़की के साथ इंटिमेट हो रहा है गवर्नर बहुत ही पावरफुल है तो पुलिस इसमें ज़ाधा इन्वेस्टेशन नहीं करना चाहती पर डेविड मानता नहीं यह लड़की कौन है इसका पता अब वो निकालने वाले हैं डेविड खोज जाकर गवर्नर से बात करेगा अब नेक सिन में हम देखते है कि मैट और डेविड गेम खेल रहे है मैट यहाँ डेविड को एक ओफर देता है गहता है अगर तुम मेरे साथ आकर काम करोगे तो पावर और पैसा यह दोनों चीसे मिलेगी डेविड डेविड बना जाता है पर मैट ने अभी-भी जो ओफर दी है यह उससे भी अच्छी है डेविड को जो भी सब चाहिए वो अभी क्या भी मिल सकता है पर वो इसके लिए मना कर देता है इसके बाद हम देखते हैं कि डेविड गवर्नर से मिलने के लिए आया हुआ है वो जब सब फोटो गवर्नर को दिखाता है तो गवर्नर उस पर बहुत चीर जाते है वो कहते हैं अगर इस केस में मेरा थोड़ा भी नाम आया तो पुरा करियर में तुम्हारा तबाह कर दूँगा तुमने कभी भी इमाजीन में नहीं किया होगा ऐसा तुम्हारा हाल होगा डेविड भी इस चीज के लिए मान जाता है गवर्नर का नाम इस केस में कभी भी नहीं आएगा डेविड गवर्नर से पुछता है क्या आपको कोई ब्लैक्मेल कर रहा था गवर्नर कहते है मुझे कोई भी ब्लैक्मेल नहीं कर सकता वो बहुत ही डेंजरस है ट्रिना एक ओथर है अपनी बूक का प्रोमोशन करने के लिए अलग सिटी में वो आई हुई थी वो मैट से दूर है तो रात में उसे कॉल करती है और कहती है मैं तुम्हें बहुत ही मीस कर रही थी मैट इस मैसेज को सुनता है और वो किसी और के साथ इंटिमेट हो रहा है यह हम देख सकते है डेविड गवर्नर से मिलने के लिए गया था तो उसके बॉस उस पर बहुत ही नाराज है वो उसे इस केस से हटा देना चाते है पर डेविड कहता है अगर आपने ऐसा किया तो सारे फोटोज पबलीक में चले जाएंगे तब बहुत ही बड़ा ट्रवल हो जाएगा उपने बॉस को भी धमका कर वहाँ से चला जाता है इन्वेस्टिकेशन करते करते पुलीस को एक घर का पता मिला है यहाँ पर जाकर सब चीज़े वो देखते है तो यहाँ अलग-अलग सेक्स टॉइस पड़े हुए है एक रूम में उपर हिडन कैमेरा भी लगाया हुआ था इसे घर के नेवर में एक बुड़ा आत्मी रहता था उसके पास एक स्कोप था जोसे हमेशा इस घर पर नज़र रखा करता था डेविड फिर उसके पास भोशता है गवर्नर के साथ जो लड़की थी उसी लड़की की इमेज वो इस आदमी को दिखाता है और या आदमी इसे पहचान जाता है कहता है यहाँ आया करती थी अब इस लड़की को ढूणना बहुत इंपोर्टन हो चुका है इसके सब रेकॉर्ड से गरा निकाले जाते है और अभी करेंटली चाइना टाउन में एक डूटी पारिलर में हो काम कर रही है पेशले दो सालों में अलग-अलग ट्रबल की वज़े से उसने बहुत सारे जॉब्स छोड़े हुए है जब वो उसे मिलने के लिए उसके पास पहुचते है तो वहाँ से वो भागनी की कोशिश करती है वो रन करती हुए बहुत दूर तक जाती है पर डेविड फाइनली उसे पकड़ ही लेता है जब वो उस लड़की को चेस कर रहा था तो उसके फेस पर बहुत सारी इंजूरी हो गए इस लड़की का नाम पैट्रिस है पैट्रिस कहती है मुझे मेरे लॉयर को कॉल करना है तुम लोगों ने मेरे साथ जो भी क्या है यह सब मुझे उससे बता रहा है डेविड उससे बात करता है कहता है तुम्हें अगर लॉयर से बात करने है कोई भी चोईस नहीं है, सब कुछ फिर वो बताने लग जाती है, पैट्रिस आर्टिस के साथ भी involved थी, वो कहती कि मैं एक party में उसे मिली थी, वो फिर उसे उसके secret house में लेकर गया, बाद में उसके साथ काम करने लग गई थी, आर्टिस ने उसे governor से मिलवाया था, और वो उसे उसी घर में लेकर गई, इसके लिए उसे बहुत ही अच्छे पैसे मिले थे, पर उसे नहीं पता था, कि उसके recording हो रही है, पैट्रिस कहती ही कि उस house पर में चिन भी लोगों से मिली, वह हमेशाद जेड का नाम लेते थे, जेड जिस तरह से उनके साथ एक minor accident भी हो गया, हॉस्पिटल में उसे पुलिस मिलने के लिए आये, उन्होंने का तुम्हारे गाड़ी का ब्रेक जान पुछकर फेल किया गया था, इसके बाद हम देखते है, आर्टिस के घर में पुलिस को कुछ फिंगर प्रिंट्स मिले थे, उन्होंने इस फिंगर प्रिंट्स को अपने डेटावे से मैच किया, तो एक लड़की की फाइल्स उन्हों मिली है, डेविड जब इस लड़की की फोटो द देखा हुआ है, इस कनफर्मेशन के बाद, डेविड डेरेकली फिर मैट के पास पहुचा, डेविड कहता है कि मुझे टीना से बात करनी है, मर्डर वेपन पर टीना के फिंगर प्रिंट्स है, मैट उसे समझाता है कि टीना ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है, उसने खुद कहा रिलेशनशिप कैसी थी, वो गया थी कि हम दोनों एकी कमपनी के लिए काम करते है, उनकी रिलेशनशिप यह बहुत ही फॉर्मल थी, डेविड पुछता है क्या तुम कभी उससे अकले में मिली हो, तो गय थी कि एक पार जब उसका मर्डर हुआ, उसी दिन सुबा में उससे मिलकर आई थी, डेविड फिर डारेक्ली बुछता है क्या उसके साथ तुमारे कोई फिजिकल रिलेशनशिप थी, इस पर वो चीर जाती है, कैती है, हमारे रिलेशन सिर्फ प्रोफेशनल था, उससे फिर पुछा जाता है, जिस दिन वो आर्टिस से मिली थी, उसके बाद गर आने पर, क्या घर में कोई था, यानि कि वो घर पे थी, या कोई बता सके, ऐसा कोई भी नहीं था, उस दिन आफ्टरनून से लेकर रात तक उसे किसी नहीं भी नहीं देखा, यह बहुत ही सस्पिच्छेस है, डेविड जब सबसे बात करता है, तो उन्हें भी लगता है कि टीना नहीं मर्डर किया है, उसके फिंगरपिंट्स मर्डर वेपन पर है, और आफ्टरनून के बाद, वो किस के साथ थी, या मैं नहीं पता, नेक सिन में हम देखते हैं, मैट टीना के साथ इंटिमेट होने लगता है, यहाँ आपर हम देख सकते हैं, टीना इंटिमेट नहीं होना चाहती थी, इंटिमेट होते वक्त उसके आख में आसु है, पुलिस को आर्टिस के घर में एक टेप मिली थी, जिसे जराया गया था, इस टेप को रिकॉर करते हैं, और इसमें कुछ इमेजेस वो देख सकते हैं, जब डेविड इस टेप को देखता है, तो वहाँ टीना दीख चाती है, अब वो टीना ही है, यह वो कंफर्म करना चाता है, पिट्रिस ने डेविड को कहा था, बीच हाउस पर जिस भी आदमी के साथ वो इंटिमेट होती थी, वो जेड को ही चाता था, जेर यह इस मूवी की मिस्टरियस क्यारेक्टर बन चुकी है, बाकते गया और उसने इस गाड़ी का पीछा किया, इनकी चेज दूर तक चले, फाइनल इस कार ने डेविड को ही ठोक दिया, और इसके बाद वहाँ सी चली गए, डेविड के कलिक को लगता है, बेट्रिस को इस सब में उसने ही इन्वाल किया, इसी वज़े से उसकी डेथ हो के, डेविड इस पर बहुत ही चेज जाता है, इसके बाद हम देखते हैं कि डेविड ने अपनी कलिक को एक एरिंग छुपाने के लिए कहा था, उसकी कलिक कहती है, अगर मैंने इसे ऐसे एविडन्स लॉग नहीं किया, तो मैं ट्रबल में आ सकती हो, पर डेविड उसे स साथ intimate हो रहा था, इसके photos है, इसकी original copies वो चाहते हैं, डेविड अभी इस original को देने के लिए उन्हें मना कर देता है, इसके बाद हम देखते हैं कि टीना को investigation के लिए बुलाया जाता है, अब इस बार टीना से जब वो पूछते हैं कि आर्टिस के साथ तुमारी कोई relationship थी, त दोनों intimate हो गए थे, तो शायद उसी time ये tape ली गई होगी, कहती है कि मैं सिर्फ एक बार उसके साथ intimate हुई हूँ, मुझे और कुछ भी पता नहीं है, टीना के खिलाब जो भी सब सबूत है, तो डेविड उसे सब कुछ clear करता है, यहाँ पर मैट टीना को defend करता है, को कहता है यह सब बगवास है, अगर तुम उसे charge कहना चाते हो, तो अभी क्या भी करो, पर डेविड यह नहीं कर सकता, तो टीना को लेकर मैट वहाँ से चला जाता है, घराने पर उसे पूछता है, तुम ऐसा कर कैसे सकती हो, टीना कहती है, तुम expect क्या कर रहे थे, तुम्हें क्या ल से पेट्रिस को मारा गया था, यह डीविड को मिल चुकी है, यह गाड़ी चोरी की थी, टीना और इस गाड़ी में कोई भी link नहीं है, अब डीविड को लखता है, टीना को कोई फसरा चाता है, नेकसिन में हम देखते हें, यह डीविड और टीना इंडिमेट हो रहे है, टी िइविड को गेती है यह दूसरे लोगों के बारे में मैट को नहीं पता वो डिविड को समझा रही है कि मैने ये सब मर्डर नहीं की ती याएँ पर साइड में आ MEMचिया किया रहाएं लिए इसके बाद के नहीं तो मैट आल्डर हुअ था ठीना भी देविड के पास आई थी यह मैट को पता है उसे लगता है यह इन दोनों में अब अफेर हो चुका है यह उसे कंफरंट कर रहा था तभी डेविड को ट्रिना का कॉल आया उसके घर में कोई है घर में कोई घुज गया था और ट्रिना को मारने की कोशिश कर रहा था घर की मेड को भी मार दिया गया है डेविड और मैट यह जल्दी से वहाँ पहुचते हैं एक्चुली घर में दो लोग है इन दोनों से उलड़ते हैं इनके सर पर मास था जब देखता है तब नोटिस करता है उसके ही कली किये थे ट्रीना को अब उसने बचा लिया है डेविड ने अब फ तक जो भी क्या है यह सब मैं इग्णोर कर दूँगा सिर्फ ट्रीना सेफ रहनी चाहिए अब यह पूरा केस क्या था इसके बारे में मैं आपको बताता हूं आर्टिस को गैंबलिंग की आदत थी और इसी वज़े से वो मनी की प्रॉब्लम में आ चुका था उसके गवर्नर में पैट्रिस और ट्रीना भी सामिल थी ट्रीना एक अलग नाम जेड से यह सब पिजनेस करती थी उसका हाजबन उस पर चीट कर रहा था तो उससे बदला लेने का ये एक वे था अभी तक आर्टिस का मर्डर किस ने किया है यहां में पता नहीं चला मुवी का लास्ट दिन पिजने आता है और ट्रीना अपने रूम में जो भी लोग के साथ वो इंटिमेट होई थी इन सब के फोटोस देख सकता है ट्रीना की एक एरिंग आयप है जो आर्टिस के पास डेविड को मिली थी इस एरिंग का बॉक्स मैट के पास है इन सब मैट पहले से इन वाल था उस इस टाइम जब हम बैड में होंगे तो मुझे तुम जेन से मिलवाना यानि की ट्रीना अब हमेशा के लिए उसके साथ फर्स चुकी है यह मूवी इसी ट्विस्ट के साथ खत्म हो जाती है